गुरू घासी दास राश्ट्र उद्यान बैखुंट पुर में निर्मान कार्य के नाम पर खनीत संपदा का जम कर दोहन किया जा रहा है हैरान कर देने वाली बात ये है कि ये काम कोई और नहीं बलकि विभाग स्वेम कर रहा है आपको बता दे कि राश्ट्र उद्यान को हाल ही में प्रदेश का चोथा टाइगर रिजर्व घोशित किया गया है जिसका चलते नियमों में सक्ती आ गई है पर ताज़ग की बात है कि इन बेश कीमती खनीत संपदा और जंगल की प्राकरती खूपसूरती का जिम्मा जिन जिम्मेदारों के मजबूत कंधों पर है वे ही इसे मिटाने पर तुले हुए है ताज़ा मामला पार्क परिक्षेत्र सोनहत का है जहां के मजगवा सरकल में चार नग रप्टा का निर्मान किया जा रहा है जहां जंगल से ही मिटी रेत बोल्डर आदी का अवैद उत्खनन किया जा रहा है इन कारियों में अवरोध उत्पन करने वाले कुछ व्रक्षों को भी काटा गया है जबकि पार्क परिक्षेत्र के आसपास रहने वाले ग्रामीनों को जंगल से सूखी लकड़ी तक लाने की मनाही है और पकड़े जाने पर कड़ी कारवाई की जाती है वही जब निर्मानकारियों की बारी आती है तो यहीं अधिकारी धडले से उन्हें बेश कीमती खनीत संपदाओं का दोहन करते हैं और मोटी कमाई करते हैं कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा बताते चले कि वनांचल शेत्र में वनविभाग की मनमानी चल रही है अव्याद रूप से पेड़ों को काटा जा रहा है निर्मानकारियों के नाम खनीत संपदा का जम कर दोहन किया जा रहा है बताते चले कि गुरु घासिदास राष्ट उद्यान बैकुंडपुर में निर्मान कारिय के नाम पर खनीज संपदा का जम कर दोहन किया जा रहा है ताजा मामला पार्ग परिशेतर सोनहत का है जहांके मजगवा सरगल में चार नग रप्टा का निर्मान किया जा रहा है अगर नियमों की बात करें तो 36 गर राज जवन अधी नियम सुप्रीम कोट के सक्त निर्देशम नेशनल ग्रीन ट्रिबिनल द्वारा आदेशित किया जा चुका है कि निर्मान कारियों के दोरान अगर व्रक्षो को काटने की अवशक्ता होती है तो सर्व प्रथम सूचना देकर N.O.C. प्रात करने के पश्चाथी पेडों को काटने की प्रक्रिया अपनाई जा सकती है इस मामले में बड़ा सवाल यही है कि क्या वन विभाग प्रयावर्ण मंत्राल जिला अत्वा जन्पद पंचायत को सूचना भेजी गई थी NGT से NOC प्राप्त की गई है या नहीं खनीच संपदा खना अधीनियम के तहट भी खनीच संपदा का दोहन बिना पूर्वा अनुमती के नहीं किया जा सकता है कोरिया से समात अता राजुशर्मा की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेश को पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें अन्यवाद